रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच Apple ने बड़ा फैसला किया है। कंपनी ने रूस में अपने प्रोडक्ट्स की बिक्री पर रोक लगा दी है। इसके साथ ही कई रूसी ऐप्स को App Store से रिमूव भी किया है। आइए जानते हैं कंपनी ने क्या-क्या किया है। यूक्रेन में जंग के बीच Apple ने रूस में अपने प्रोडक्ट्स की सेल रोक दी है। इस बात की जानकारी कंपनी ने दी है। इससे पहले कंपनी ने रूस में एप्पल पे की सर्विस पर रोक लगाई थी। साथ ही Apple ने रूस के न्यूज ऐप्स आरटी और स्पुतनिक को App Store से हटा दिया है। कंपनी की ओर से जारी बयान के मुताबिक Apple ने रूस में सभी सेल चैनल्स में एक्सपोर्ट रोक दिया है। कंपनी का कहना है कि वे स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं और प्रभावित देशों की सरकार से बातचीत कर रहे हैं। यूक्रेन के उप प्रधानमंत्री Mykhailo Fedorov ने Apple को एक ओपन लेटर लिखा था, जिसमें उन्होंने रूस को कंपनी के प्रोडक्ट्स, सर्विसेज और App Store से दूर करने की मांग की थी। उन्होंने कहा कि इस तरह के कदम का युवाओं पर असर होगा और रूस के लोग उनकी सेना के इरादों का विरोध करेंगे। Apple के फैसले के बाद Mykhailo Fedorov ने ट्वीट कर Russia में Apple प्रोडक्ट्स की बिक्री रोकने की जानकारी दी है। उन्होंने App Store का एक्सेस भी बंद करने की मांग की है। Apple ने अपने बयान में App Store को लेकर ज्यादा जानकारी तो नहीं दी है। हालाँकि कंपनी ने यूक्रेन में apple maps की ट्रैफिक और लाइव इंसिडेंट फीचर को डिसेबल कर दिया है। ध्यान दें कि Apple से पहले गूगल भी ऐसा कदम उठा चुका है। गूगल ने भी यूक्रेन में google maps के ट्रैफिक डेटा को ऑफ कर दिया है। Apple ने कहा, हम यूक्रेन पर रूस के हमले से बहुत चिंतित हैं और उन सभी लोगों के साथ खड़े हैं जो इस हिंसा को झेल रहे हैं। हमने इस हमले के जवाब के रूप में कई कदम उठाए हैं। हमने रूस में सभी सेल चैनल्स के एक्सपोर्ट को रोक दिया है। एप्पल पे और दूसरी सर्विसेज को भी सीमित कर दिया गया है। आरटी न्यूज और स्पुतनिक न्यूज अब रूस के बाहर App Store पर मौजूद नहीं है। हमें apple maps के ट्रैफिक और लाइव इंसिडेंट दोनों फीचर को यूक्रेन में बंद कर दिया है। कंपनी ने कहा कि हम मौजूदा स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं और संबंधित सरकारों से बातचीत कर रहे हैं। साथ ही कंपनी ने यह भी कहा कि हम दुनिया भर के उन सभी लोगों के साथ खड़े हैं जो शांति चाहते हैं।